मॉर्निंग सिक्स क्लास तो आज हम नई चीज़ सीखने वाले हैं एलसीएम और एलसीएम वो भी दो मेथड से ओके तो सबसे पहले हम जानेंगे कि एलसीएम होता क्या है, ठीक है? तो एलसीएम में एल का मतलब होता है लीस्ट सी का मतलब होता है कॉमन और एम का मतलब होता है मल्टीपल। मतलब अगर हम कोई भी दो नंबर ले रहे हैं तो उसमें हम उनके कॉमन मल्टीपल्स देखेंगे, वो भी ऐसे छोटे नंबर जो हमारे दोनों नंबर को कम्प्लीटली डिवाइड कर देंगे ओके तो ये हम दो मेथड से निकालते हैं, पहला मेथड प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड और दूसरा मेथड होता है डिवीजन मेथड ओके तो हम एक्सरसाइज 3.5 का क्वेश्चन नंबर टू ट्राई करते हैं। क्या लिखा है? Find the LCM of the following numbers by prime factorization method. तो आपको निकालना तो एलसीएम है, लेकिन आपको मेथड का नाम भी बताया। क्या है मेथड का नाम? मेथड का नाम है प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से आपको एलसीएम निकालना है ओके तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का फर्स्ट पार्ट सिक्सटीन, फिफ्टीन और ट्वेंटी। तो किस तरीके से निकालते हैं? जैसे हमने एचसीएफ निकाला था, हम उसी तरीके से इनके भी क्या निकालेंगे बच्चे? फैक्टर्स निकालेंगे। सिक्सटीन का निकालेंगे, फिफ्टीन का निकालेंगे और ट्वेंटी का निकालेंगे। सबसे पहले सिक्सटीन से स्टार्ट करते हैं। टू से कितने टाइम्स जाएगा बच्चे? एट टाइम्स, तो टू एट या सिक्सटीन, फिर टू से फोर टाइम्स, फिर टू से टू टाइम्स, टू से वन टाइम्स। प्राइम फैक्टराइजेशन का मतलब क्या होता है बच्चे? प्राइम फैक्टराइजेशन का मतलब होता है कि आप जो भी फैक्टराइजेशन करेंगे वो सारे नंबर कैसे होने चाहिए? प्राइम नंबर होने चाहिए। अब यहाँ पर देखो, जो हमने फैक्टराइजेशन किया है, हमने टू से किया है फैक्टराइजेशन सिक्सटीन का, इसका मतलब जो टू है हमारा सबसे छोटा क्या है? प्राइम नंबर ओके अब हम फिफ्टीन को करते हैं। तो मैंने आपको सारे डिविजिबिलिटी रूल सिखा, सिखाए हुए हैं प्राइम नंबर्स के, राइट? टू का, थ्री का, फाइव का, सेवन का। इवन मैंने आपको कुछ कंपोजिट नंबर के भी क्या कराए हैं, आपको डिविजिबिलिटी रूल कराए हैं। जैसे कि मैंने आपको आ, फोर का रूल कराया है, नाइन का रूल कराया कराया है। तो ये रूल आपको इसलिए कराए गए हैं ताकि इन चीज़ों में हेल्प करें। अब देखो यहाँ पर नंबर है क्या है? फिफ्टीन। फिफ्टीन का जो एंड डिजिट है वो क्या है? फाइव। जब फिफ्टीन का एंड डिजिट फाइव है बच्चे, तो इसका मतलब जो हमारा सबसे छोटा प्राइम नंबर है टू, उससे डिवाइड नहीं होगा। तो उसका बा, उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट प्राइम नंबर होता है वो कौन सा होता है? थ्री। तो हम थ्री से करके देखते हैं। थ्री से जब हमने करा तो कितने टाइम्स चला गया? फाइव टाइम्स। अब फाइव आपका प्राइम नंबर है तो अपने ही आप से जाएगा, तो फाइव वन जा फाइव। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी पे। ट्वेंटी के एंड में क्या है? जीरो है, तो इसका मतलब किससे डिवाइड होगा? टू से। तो हमने लिखा टू टेन जा ट्वेंटी। ओके, फिर इसमें जीरो है तो हमने फिर टू से करा, कितने टाइम्स गया? फाइव टाइम्स। फाइव क्या है आपका खुद एक प्राइम नंबर है, तो उसको हमने फाइव से डिवाइड कर दिया और हमारे पास सब एंड में क्या आ गया? वन, वन और वन। अब हमारे जो फैक्टर्स आए हैं उनको हम लिख देंगे। सिक्सटीन का क्या क्या आया है? Two into two into two into two. Okay, fifteen के क्या क्या आए हैं? थ्री इंटू फाइव और आपका ट्वेंटी का क्या क्या आया है बच्चे? Two into two into five, यही आया।
अब बच्चे हम इसमें क्या देखेंगे, ऐसा कौन सा नंबर है जो कॉमन आ रहा है तीनों में। तो ऐसा कोई भी नंबर नहीं है जो तीनों में सेम आ रहा हो। जैसे इसके पास टू है तो इसके पास टू नहीं है, इसके पास थ्री है तो इसके पास थ्री नहीं है, इनके पास फाइव है तो इसके पास फाइव नहीं है। तो हम क्या देखेंगे, जो भी दो में कॉमन आ रहा है उसको हम लिख देंगे। सबसे पहले देखते हैं टू, तो टू देखो इसमें भी आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, तो उसको हम वन टाइम लिख देंगे। पहले हम उनको सर्कल कर लेते हैं। ये टू भी आपका दो बार आ रहा है, इसके बाद ये फाइव भी आपका कितने बार आ रहा है, दो बार। इसके अलावा और कोई नंबर है जो किसी भी दो नंबर के फैक्टर्स में आए हो? नहीं ना। तो अब जो भी हमारे कॉमन आए हैं नंबर्स उनको हम क्या करेंगे, हम एक साथ लिख देते हैं उसको। तो हमारे पास आ जाएगा इस टू का एक टू आ जाएगा, तो हम इसे इस तरीके से कर देते हैं। इस टू का भी एक टू आ जाएगा बच्चे हमारे पास, और इस फाइव का क्या आ जाएगा, एक फाइव आ जाएगा। अब हमारे पास जो भी नंबर बचे हैं, जैसे कि ये बचा है, ये बचा है, उनको हम लिख देंगे two into two into three. Okay, तो अब हमारे पास किस तरीके से नंबर आ गया, अब हम इनको मल्टीप्लाई करेंगे, ये हमारा एलसीएम हो जाएगा। तो हमने करा फाइव टू जा टेन, टेन टू जा ट्वेंटी, ओके ट्वेंटी हो गया। अब ये क्या हो गया, टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो हमारे पास आ गया ट्वेंटी इंटू ट्वेल्व, राइट। ये आसान तरीका होता है, इसमें हमें ज़्यादा मल्टीप्लाई करने की ज़रूरत नहीं होती। यहाँ पर आपका पूरा पूरा नंबर क्या है, ट्वेल्व, और यहाँ पे क्या नंबर है, टू। तो ट्वेल्व टू जा कितना होता है, ट्वेंटी फोर, और टू के पास कितना, एक ज़ीरो है, तो यहाँ पे हमारा आंसर हो गया टू हंड्रेड फोर्टी। तो हमारा एलसीएम कितना हो गया, टू हंड्रेड फोर्टी। ओके, तो अभी हम आप क्या करोगे, इसका नेक्स्ट क्वेश्चन अपने आप सॉल्व करने की कोशिश करोगे। मैं आपको अ, इसका सिक्स्थ पार्ट बता रही हूँ, ठीक है। आप होमवर्क से करोगे सेकेंड पार्ट, थर्ड पार्ट और fifth part. Okay, sixth question मैं आपको समझाऊंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चे इसका क्या है, इसी का मैं आपको सिक्स पार्ट जो आपको बता रही हूँ उसको देख लेते हैं। तो ये हमारा बच्चे सिक्स पार्ट क्या है, नंबर नंबर है आपका सेवेंटी टू, नाइन्टी और वन ज़ीरो एट, ठीक है बच्चे। तो हम सबसे पहले किसका फैक्टर निकालेंगे, सेवेंटी टू का और नाइन्टी का और वन ज़ीरो एट का। सबसे पहले क्या चेक करना है कि क्या ये हमारा जो सबसे छोटा प्राइम नंबर है उससे डिवाइड होगा या नहीं होगा। तो हम क्या करेंगे, सबसे एंड वाले नंबर चेक करेंगे। यहाँ पे क्या है, टू, तो इसका मतलब ये टू से डिवाइड होगा। कितने टाइम्स आप इसे डिवाइड करोगे तो आपके पास आ जाएगा थर्टी सिक्स। ओके, फिर देखो इसके पीछे क्या है बेटा, सिक्स है, तो फिर ये दोबारा किससे जाएगा, टू से। कितने टाइम्स, एटीन टाइम्स। आप डिवाइड करके रफ में देखना और यहाँ पर आप अपना नंबर लिखना। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। यहाँ पे टू है आपका, कितने टाइम्स चल जाएगा, नाइन टाइम्स। अब नेक्स्ट आ गया थ्री। क्यों हमने थ्री क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ पे नाइन आ गया था और नाइन टू की टेबल में नहीं आता है, तो हमने थ्री से स्टार्ट किया, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री वन जा थ्री। ओके, अब हम इस पे चलते हैं नेक्स्ट वाले नंबर पे जो है नाइन्टी। नाइन्टी के एंड में क्या है बच्चे, जीरो है, तो इसका मतलब हमने फिर से टू से करेंगे, क्योंकि मैंने आपको बताया था अगर किसी भी नंबर के एंड में ज़ीरो, टू, फोर, सिक्स और एट आता है तो वो नंबर किससे डिविजिबल होता है, टू से। तो इसको जब आप डिवाइड करोगे तो आपके पास आंसर कितना आएगा, फोर्टी फाइव।
अब यहाँ पे क्या आ गया बच्चे? फाइव। यहाँ पे तो ना तो जीरो है, ना टू, ना फोर, ना सिक्स, ना एट। अब टू के बाद बताओ कौन सा प्राइम नंबर आता है? थ्री प्राइम नंबर आता है। तो थ्री का डिविजिबिलिटी रूल क्या था? थ्री का डिविजिबिलिटी रूल था कि अगर हम इन दोनों को क्या करते हैं, प्लस करते हैं, क्या करते हैं, इन दोनों को अगर प्लस करते हैं, जितने भी नंबर होते हैं ऐड करने के बाद अगर कोई ऐसा नंबर आता है जो थ्री से डिवाइड होता है तो पूरा का पूरा नंबर थ्री से डिवाइड होगा। तो फाइव और फोर को प्लस करा तो कितना आ गया? नाइन, और थ्री की टेबल में नाइन आता है। तो हम क्या करेंगे, थ्री से फोर्टी फाइव को आप डिवाइड कर सकते हैं, क्योंकि हमें पता है कि श्योरली ये जो नंबर है वो थ्री से डिवाइड हो जाएगा। तो जब आप करेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा फिफ्टीन। ओके, अब देखो फिर इसमें फिफ्टीन आ गया, तो इसका मतलब थ्री की टेबल में फिफ्टीन तो आता है कितने टाइम्स, फाइव टाइम्स, और आपको पता है फाइव क्या है, प्राइम नंबर, तो आपने इसको वन टाइम लिख दिया। नेक्स्ट चलते हैं वन जीरो एट पे, आपके एंड में क्या है, एट, तो टू फाइव जा टेन, टू फोर जा एट। नेक्स्ट फिर फोर है ना बच्चे, तो फिर टू से जाएगा, टू टू जा फोर, टू सेवन जा फोर्टीन। तो ये आप ना जब प्रैक्टिस करोगे तो आप भी मेरी तरीके से फटाफट कर सकते हो। अभी तो आपको डिवाइड कर करके करने की पड़ी होगी ना ज़रूरत, क्योंकि अभी आप उतने फ्लुएंट नहीं बने हो, लेकिन आप जितना प्रैक्टिस करोगे, रोज़ एक घंटा प्रैक्टिस करो प्राइम फैक्टराइजेशन निकालने की, तो आप ईजिली बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। अब देखो बच्चे ये क्या हो गया, सेवन आ गया। तो जब भी किसी भी नंबर के पीछे सेवन आ जाएगा ऑब्वियसली वो टू से डिवाइड नहीं होगा। तो अब हम क्या करेंगे, हम देखेंगे, हम चेक करेंगे क्या ये नंबर हमारा थ्री से जाएगा। तो हम क्या करेंगे बच्चे, इसको ऐड करेंगे, सेवन और टू को ऐड कर कितना आ गया, नाइन, और नाइन आपके थ्री की टेबल में आता है। तो अब हम क्या करेंगे, थ्री को जब आप डिवाइड कर, थ्री से आप जब ट्वेंटी सेवन को डिवाइड करोगे तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन। अब थ्री से नाइन को कितनी बार करोगे, थ्री टाइम्स, फिर थ्री वन जा थ्री। अब जो भी आपके फैक्टर्स आए हैं उनको लिख दो। एक नंबर था आपका सेवेंटी टू, सेकेंड नंबर था नाइन्टी, थर्ड नंबर था वन जीरो एट। अब बेटा सेवेंटी टू के क्या फैक्टर्स आए हैं उनको लिख देते हैं, two into two into two into three into three. Next ninety वाले फैक्टर्स लिखते हैं, two into three into three into five. Okay, one zero eight वाले लिखते हैं, two into two into three into three into three. यही फैक्टर्स आए थे, इनको हमने लिख दिया। अब हम क्या चेक करेंगे कि कौन से ऐसे नंबर हैं जो तीनों में आ रहे हैं पहले, ठीक है। पहले हमारा रूल ये होता है, देखो ये एलसीएम निकाल रहे हैं हम, एचसीएफ नहीं निकाल रहे। एचसीएफ का सिंपल सा रूल होता था, जो चीज़ तीनों में आ रही है या जितने भी नंबर गिवन है उसमें आ रही है, बस वही एचसीएफ होता था। अगर नहीं आती तो नहीं आती, अगर किसी में भी एक भी चीज़ कॉमन तो एचसीएफ क्या होता है, वन। लेकिन हम यहाँ बात करें एलसीएम की, तो एलसीएम के लिए रूल होता है कि आपके जितने भी नंबर हैं जो कॉमन आ रहे हैं पहले उनको वन टाइम लिख लो। तो हमने चेक करा कि टू क्या है, तीनों में कॉमन है। उसके बाद हमने देखा कि यहाँ पर ये वाला थ्री, ये थ्री और ये थ्री कॉमन है। ओके, फिर ये वाला थ्री, ये वाला थ्री और ये वाला कॉमन है। तो इसका मतलब इन तीनों नंबरों को हम एक एक टाइम लिख देंगे। ये वाले टू को हम वन टाइम लिख दिया। ये वाले जो थ्री हैं, ये वाले देखो जो मैंने सर्कल लगाए हैं, इसको हमने एक बार लिख दिया। इसके बाद ये भी कॉमन है, जो कॉमन होता है उसको एक बार लिख लेते हैं, लिख दिया, ठीक है। अब नेक्स्ट टाइम हम नेक्स्ट क्या देखेंगे हम, जो जो बच चुका है, लेकिन उससे भी पहले हमें ये देखना है, ये तो तीनों में कॉमन थे, अब दो में कौन कौन सा चीज़ कॉमन है, तो दो में कॉमन है एक ये वाला और एक ये वाला टू कॉमन है। क्या और कोई चीज़ कॉमन है? नहीं कॉमन है, तो इस टू को भी हम वन टाइम लिख देंगे। तो ये वाला टू भी और ये वाला टू भी कैंसिल कर दिया क्योंकि हमने इसको लिख दिया। अब क्या बचा है, अब हमारे पास एक ये बचा है, एक ये बचा है और एक ये बचा है। तो अब ये तीनों जो बचे हैं इनको भी हम मल्टीप्लाई कर देंगे, two into five into three. अब ये देखो, अब हम ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे तो बहुत टाइम लगेगा, तो हम क्या करेंगे, हम एक सिंपल सा रूल लेंगे जिसमें हम टेन बनाएंगे। तो हमें पता है कि फाइव और टू की मल्टीप्लाई करो तो कितना हो जाता है, टेन हो जाता है, ठीक है। अब ये तो हो गया टेन, टेन में इंटू थ्री कर दो तो कितना हो जाएगा, थर्टी। अब इधर आ जाओ, टू थ्री जा सिक्स, तो हमने यहाँ पे सिक्स ले लिया, और थ्री टू जा सिक्स, ठीक है। अब आप सिक्स की इंटू थ्री से करो तो कितना हो जाएगा, एटीन और जीरो तो वन एट्टी हो गया। अब यहाँ पर आपका वन एट्टी इंटू सिक्स हो गया, ठीक है। आपको अगर टेबल आती है किसकी, अगर आपको एटीन की टेबल आती है ना, तो आप आराम से निकाल सकते हो कि एटीन सिक्सा कितना होता है। तो आपको पता है एटीन सिक्सा कितना होता है, वन हंड्रेड एट होता है। तो आपने 18 और 6 की मल्टीप्लाई करी तो 108 आ गया, इसके पास एक जीरो था तो वो हमने एंड में लगा दिया, तो हमारा एलसीएम कितना आ गया, 1080। यहाँ पर हमें कहीं भी मल्टीप्लाई, मतलब जिस जो मेथड होता है मल्टीप्लाई का, वो यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, क्योंकि हमने इसको अच्छी तरीके से अरेंज करके क्या करा, इस तरीके से लाए कि हमारे पास कहीं ना कहीं ज़ीरो आ जाए ताकि हमें कम मल्टीप्लाई करना पड़े और हमारा टाइम सेव हो जाए, ठीक है। तो इसी तरीके से आप जो मैंने आपको होमवर्क में दिए हैं वो क्वेश्चंस आप करोगे। नेक्स्ट हम करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्ड, उस आ, क्या है, find the LCM of the following number by division method. अब कौन सा मेथड हमें यूज करना है बेटा, डिवीजन मेथड, ठीक है। बेटा हमें ये देखना है कि डिवीजन मेथड किस तरीके से सॉल्व करते हैं। देखो प्राइम फैक्टराइजेशन में जितने भी नंबर थे हम उनको अलग-अलग फैक्टराइज करके उनमें जो कॉमन होता था उसको वन टाइम लिखते थे पहले, फिर अगर दो नंबरों में कुछ कॉमन आ रहा है उसको वन टाइम लिखते थे, और फिर जितने नंबर बच जाते थे उनको एक साथ लिख के मल्टीप्लाई करके आंसर निकाल देते थे। लेकिन अब डिवीजन मेथड में क्या होगा, देखो जैसे हमारा फर्स्ट पार्ट है आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड का फर्स्ट पार्ट है आपका fifty four, sorry fifty six comma sixty four, fifty six comma sixty four, okay. तो अब हम इसको किस तरीके से करेंगे, डिवीजन मेथड में हम इन दोनों नंबर को एक साथ ले लेते हैं। ये इससे क्या होता है, जो हमारा टाइम होता है, यहाँ पे हम जो अलग-अलग सेपरेटली कर रहे थे उसको हमने क्या ले लिया, एक साथ ले लिया, तो हमारा टाइम, टाइम क्या हो जाएगा, सेव हो जाएगा। जैसे कि अब हम स्टार्ट करते हैं, क्योंकि हमें प्राइम नंबर तो हमें प्राइम फैक्टराइजेशन जैसा ही करना है, तो हम सबसे पहले क्या देखेंगे, सबसे छोटा नंबर टू, तो हम देखेंगे क्या ये दोनों टू से जा रहे हैं, यस, क्योंकि इसके पास सिक्स है, इसके पास फोर है। तो हमने जब टू से किया तो आप इसको डिवाइड करोगे, पहले टू से फिफ्टी सिक्स को डिवाइड करोगे तो आपके पास आ जाएगा ट्वेंटी एट ओके फिर टू से सिक्सटी फोर को डिवाइड करो तो करोगे तो कितना आ जाएगा थर्टी टू ओके अब फिर हमें चेक करना है क्या ये टू से जाएगा तो येस क्योंकि इन दोनों के एंड में क्या है बच्चे? एट और इसके एंड में है टू तो फिर टू से करा तो कितने टाइम चला जाएगा? फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट और सिक्सटीन टू जा थर्टी टू फिर दोबारा इन दोनों के एंड में क्या है बेटा? फोर और सिक्स है तो इसका मतलब ये दोबारा टू से जाएँगे। कितने टाइम्स टू सेवन जा फोर्टीन टू एट जा सिक्सटीन अब हमारी थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई है। क्या? कि अब क्योंकि यहाँ पर अब हमारे पास क्या आ गया बेटा? सेवन आ गया है। अब हमारे पास क्या आ गया? यहाँ पे सेवन आ गया है और दूसरा नंबर क्या है? एट। तो जो अभी टू से डिवाइड हो सकता है उसको हम कंटिन्यू रखेंगे और जो नहीं हो सकता है उसको हम ऐसे लिखते रहेंगे। तो टू यहाँ पर हो गया बेटा सेवन को वैसे लिख दिया क्योंकि टू से सेवन नहीं डिवाइड होगा, लेकिन एट होगा तो उसको हमने टू फोर जा एट कर दिया। ठीक है, अब नेक्स्ट चलते हैं। यहाँ पे कितना आ जाएगा? सेवन ही रहेगा, ये टू टू जा फोर हो जाएगा। नेक्स्ट अब ये वन टाइम आ जाएगा और यहाँ पे अब जाएगा, आ जाएगा सेवन। सेवन आपको पता है कैसा नंबर है, प्राइम नंबर तो अपने आप से ही जाएगा। तो अब ये दोनों वन वन आ गए। ठीक है, यहाँ से कॉन्सेप्ट समझ में आया। जो डिवाइड हो रहा है उसको आप करते जाइए और जो नहीं हो रहा डिवाइड उसको आप लेटर ऑन किसी और नंबर से डिवाइड करिए, मतलब डिवाइड डिवाइड मतलब फैक्टराइज करिए। ठीक है, तो अब हम इसके क्या लिख देंगे, एलसीएम लिख देंगे। इसमें हमें कॉमन वॉमन लेने की जरूरत नहीं पड़ती, सिंपल सा होता है कि जितने भी यहाँ पर आपको नंबर दिए गए हैं उनको आप मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो यहाँ पर आ गया two into two into two two one two three four five six one two three four five six into seven. Okay, अब हम कुछ तरीका ऐसा करते हैं कि हमें ईजी पड़ जाए तो टू टू जा फोर, टू टू जा फोर, टू टू जा फोर। ठीक है, यहाँ पे हमें मल्टीप्लाई करने की इसलिए जरूरत पड़ेगी क्योंकि कहीं पर भी फाइव नहीं है। तो हमने करा टू टू जा फोर, टू टू जा फोर, टू टू जा फोर इंटू सेवन, तो फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर की इंटू सेवन से करेंगे। ठीक है, तो सिक्सटी फोर इंटू सेवन करा, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, फोर्टी टू में टू प्लस करा कितना हो गया फोर्टी फोर, तो आपका आंसर आ गया फोर हंड्रेड फोर्टी एट। ये मेथड जब आप सेवेंथ स्टैंडर्ड में जाओगे एट तक, मतलब जब तक आप मैथ्स पढ़ोगे, जनरली बच्चे कौन सा मेथड यूज करते हैं एलसीएम में, ये वाला मेथड प्रेफर करते हैं क्योंकि इसमें क्या होता है आपका टाइम सेव होता है। देखो इस वाले मेथड में क्या होता है, पहले तो आप अलग अलग फैक्टराइज करते हो, ठीक है, उसके बाद क्या करते हो आप उनमें से कॉमन निकालते हो, पहले तीन में से कॉमन निकालते हो, फिर दो में से कॉमन निकालते हो, फिर जो बच जाते हैं उनको लिखते हो। तो थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग मेथड है, लेकिन इसमें क्या है आप एक साथ ही फैक्टराइज कर देते हो तो आपका टाइम क्या हो जाता है, सेव हो जाता है। जब टाइम सेव हो जाता है उसके बाद क्या होता है, आपको इसमें कॉमन निकालने की भी जरूरत नहीं होती क्योंकि ये तो ऑलरेडी सारे नंबर वैसे डिवाइड हो रहे हैं, फैक्टराइज हो रहे हैं, तो आप उनको लिख देते हो और आपका आंसर आ जाता है। ठीक है, इसी तरीके से आपको ये सारे क्वेश्चंस करने हैं। इनमें से कौन-कौन से क्वेश्चन आपको होमवर्क में करने हैं वो मैं आपको मार्क करा देती हूँ। सेकेंड, थर्ड, सिक्स्थ, एट्थ और नाइन्थ, ये आपको होमवर्क में करने हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं। <coughs> क्वेश्चन नंबर फोर पहले रीड कर लेते हैं। Find the least number which on adding twelve is exactly divisible by ten, fifteen, twenty five, thirty, forty and forty five. ये कह रहा है कि आपको वो सबसे छोटा नंबर बताना है, वो लीस्ट नंबर बताना है जिसमें हम जब ट्वेल्व को ऐड करें तो वह एग्जैक्टली टेन से डिवाइड हो जाए, फिफ्टीन से भी डिवाइड हो जाए और कोई भी रिमाइंडर ना बचे। मतलब इन नंबरों से जो भी हम नंबर फाइंड आउट करेंगे और उसमें जब ट्वेल्व ऐड करेंगे तो ये जो नंबर्स हैं ये वो उस नंबर को, ये जो नंबर्स हैं उस नंबर को कम्प्लीटली डिवाइड कर देंगे। तो इसको किस तरीके से निकालते हैं आप इसका प्रोसेस समझिए। सबसे पहले find the least number which on adding, तो आपको जो भी ये नंबर दिए हैं जो कि डिवाइड करने वाले हैं ten, fifteen, twenty five, thirty, forty and forty five, इसका आप क्या ले लोगे, एलसीएम ले लोगे। तो हम क्या करेंगे, तो बेटा हम इस क्वेश्चन को करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कौन सा नंबर है जो कम्प्लीटली डिवाइड कर देता है और मतलब कौन कौन से नंबर है जो टू से डिविजिबल होंगे। तो हमें क्या देखना है किस किस के नंबर के एंड में zero two four six eight आ रहा है। तो इसके आ रहा है जीरो आ रहा है, इसके जीरो आ रहा है, इसके जीरो आ रहा है, तो ये सब क्या हो जाएंगे, टू से डिविजिबल हो जाएंगे। कितने टाइम्स जाएगा, फाइव टाइम्स। जो नहीं डिविजिबल होंगे उनको हम वैसे ही लिख देंगे। देखो फिफ्टीन को फिफ्टीन लिख दिया, ट्वेंटी फाइव का ट्वेंटी फाइव लिख दिया, लेकिन टू से थर्टी जाएगा कितने टाइम्स, फिफ्टीन टाइम्स। टू से फोर्टी जाएगा कितने टाइम्स, ट्वेंटी टाइम्स। ये हो गया आपका फोर्टी फाइव जो कि टू से डिविजिबल नहीं होगा। नेक्स्ट हम चलते हैं, अभी भी हमारे पास कुछ ऐसे नंबर हैं जो टू से डिविजिबल हो सकते हैं, वो कौन सा है, ट्वेंटी। तो आपके पास ये हो गया फाइव, फिफ्टीन, जो नहीं हो रहे हैं उनको वैसे ही आपको कंटिन्यू लिखते रहना है फिफ्टीन, लेकिन ये होगा कितने टाइम्स, टू टेन जा ट्वेंटी, ये हो गया आपका फोर्टी फाइव। नेक्स्ट फिर हम किसे करेंगे, टू से, क्योंकि अभी भी ये हमारा टू से डिविजिबल होगा। नेक्स्ट आ गया five, fifteen, twenty five, fifteen, two five जा टेन और फोर्टी फाइव। अब हमारे पास कोई भी ऐसा नंबर नहीं है जो कि कम्प्लीटली टू से डिवाइड हो सके। तो अब हम किससे करेंगे, थ्री से। थ्री से देखते हैं कि कौन कौन से नंबर हैं जो डिवाइड होगा। फाइव तो नहीं होगा, फिफ्टीन येस होगा, ट्वेंटी फाइव नहीं होगा, फिफ्टीन होगा, फाइव नहीं होगा और फोर्टी फाइव होगा। ठीक है, तो हम थ्री से कर रहे हैं, जो नहीं होंगे उसे वैसे ही लिख देंगे। थ्री ये होगा तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन, ट्वेंटी फाइव को वैसे ही लिख देंगे, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फाइव और फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव। ठीक है, नेक्स्ट करते हैं थ्री से बच्चे, फाइव फाइव जो नहीं हो रहा उसको वैसे ही उतार देंगे, फाइव फाइव थ्री फाइव जा फिफ्टीन। अब यहाँ पे क्या है, सिर्फ एक ही नंबर आएगा, कौन सा, फाइव, जो कि एक इन सबको कम्प्लीटली क्या कर सकता है, डिवाइड कर सकता है। फाइव वन जा वन, फाइव फाइव जा twenty five, one one one. अब इसको करने के लिए फिर दोबारा हमें क्या चाहिए, five one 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 one. ठीक है, तो अब हमारे पास जो ये नंबर आ गया, हमारे पास एलसीएम क्या हो गया, एक सेकेंड हम लिख देते हैं LCM is equal to two, three times है तो थ्री टाइम्स लिख दिया, थ्री टू टाइम्स है तो टू टाइम्स लिख दिया और फाइव टू टाइम्स है। ठीक है, अब हम करेंगे इस तरीके से इसका अरेंजमेंट बनाएंगे। आप चाहे तो वैसे मल्टीप्लाई करके देख दो, टू टू जा फोर, टू जा एट, थ्री ट्वेंटी फोर, इस तरीके से। तो इसमें क्या होगा, आपको मल्टीप्लाई करने में बहुत टाइम लगेगा। तो हम क्या कर देते हैं, इसको रीअरेंज कर देते हैं।
ठीक है, हम इसको रीअरेंज किस तरीके से करेंगे बच्चे? हम, हमें पता है कि फाइव और टू की मल्टीप्लाई करो तो क्या बनता है? टेन बनता है। तो ये वाला फाइव और ये वाला टू, ये वाला फाइव और ये वाला टू, तो टेन बना लेंगे और जो रह गए उनको हम एक साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। तो इस तरीके से अरेंज कर देती हूँ, two into five into two into five, ठीक है, इंटू अब हमारे पास ये तीन नंबर बचे, इनको एंड में लिख दिया, ठीक है। नेक्स्ट देखो, फाइव टू जा टेन, फाइव टू जा टेन इंटू थ्री थ्री जा नाइन, टू जा एटीन, ठीक है। अब टेन टेन जा कितना होता है बेटा? हंड्रेड, हंड्रेड की इंटू एटीन से, अब क्या करेंगे हम, एटीन की इंटू वन से करेंगे, तो एटीन वन जा एटीन हो गया बच्चा, और कितने जीरो हैं, दो जीरो, तो ये आपका एटीन हंड्रेड क्या हो गया, इसका एलसीएम आ गया। मतलब एटीन हंड्रेड वो सबसे छोटा नंबर होगा जिसको ये कंप्लीटली डिवाइड कर सकते हैं, ओके। तो उसने बोला था कि वो ऐसा नंबर ढूंढो जिसमें हम ट्वेल्व ऐड करें, ठीक है, तो ये नंबर कंप्लीटली डिवाइड कर दे, मतलब इसमें आपका ट्वेल्व एडेड है तभी ये नंबर इसको कंप्लीटली क्या कर रहे हैं, तभी उसका एलसीएम क्या निकला है, एटीन हंड्रेड निकला है इन सबका। तो हम क्या करेंगे, इस नंबर में से, इस एटीन हंड्रेड में से ट्वेल्व को माइनस कर देंगे और हमें वो नंबर पता चल जाएगा जो ट्वेल्व ऐड किए बिना था। टेन में से टू गया कितना आ गया एट, नाइन में से वन गया कितना आ गया एट, सेवन और वन, तो आपका आंसर आ गया one thousand seven hundred eighty eight. Okay, तो आज की क्लास यहीं पे ओवर कर रही हूँ। जितना भी मैंने सिखाया उसको अच्छी तरीके से क्या करना है, रिवाइज करना है। Okay, bye.